हेलो दोस्तों, पेश है आज दिनांक 16 नवंबर 2022 की जो भी विज्ञप्तियाँ पत्र सूचना कार्यालय भारत सरकार के द्वारा जारी की जाती हैं पीआईबी हिंदी के माध्यम से। सबसे पहले राष्ट्रपति मुर्मू जी ने भोपाल में महिला स्वयं सहायता समूहों के सम्मेलन में शामिल हुई और उनसे वार्ता की। महिलाओं के उत्थान में उनका, वो खुद ही एक रोल मॉडल हैं तो उन्होंने अपने भाषण के माध्यम से महिलाओं को संबोधित किया और उनको, उनका प्रोत्साहन बढ़ाया। आगे बढ़ते हैं प्रधानमंत्री कार्यालय। आज प्रधानमंत्री जी ने बहुत सारा, आप जान ही रहे हैं कि करंट में बाली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन चल रहा है, तो शिखर सम्मेलन से थोड़ा इतर प्रधानमंत्री जी ने अलग-अलग देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ अलग से बैठकें की और क्या कहा। तो बात करेंगे ब्रिटेन की। तो सभी लोग जानते हैं कि ब्रिटेन में अभी हाल ही में भारतीय मूल के ऋषि सुनक जी ने भार ग्रहण किया है, पदभार ग्रहण किया। तो प्रधानमंत्री जी ने उनके इस उपलब्धि पर बधाई दी और साथ ही साथ भारत ब्रिटेन व्यापक रणनीतिक साझेदारी की मौजूदा स्थिति और भविष्य में आपसी संबंधों के लिए रोड मैप 2030 की प्रगति पर संतोष व्यक्त किया। बात करेंगे आगे तो इसी क्रम में प्रधानमंत्री जी ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री से भी मुलाकात की और <clears throat> कहा, इस वक्त ऑस्ट्रेलिया के जो प्रधानमंत्री हैं महामहिम श्री एंथोनी अल्बानीज, उसे उनसे मुलाकात की और दोनों देशों के बीच व्यापक रणनीतिक साझेदारी के तहत दोनों देशों के बीच संबंधों की उत्कृष्ट स्थिति तथा भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच नियमित आधार पर होने वाली उच्च स्तरीय बातचीत पर संतोष व्यक्त किया। फिर इसके बाद से बात करेंगे इटली की। तो <clears throat> इस दौरान इटली की प्रधानमंत्री महामहिम सुश्री जियार्जिया मेलोनी से भेंट की। प्रधानमंत्री श्री मोदी जी ने प्रधानमंत्री सुश्री मेलोनी को इटली की प्रथम महिला प्रधानमंत्री चुने जाने पर हार्दिक बधाई दी। दोनों नेताओं ने व्यापार व निवेश, आतंकवाद के खिलाफ कार्रवाई और लोगों के बीच मेल मिलाप सहित विभिन्न क्षेत्रों में द्विपक्षीय संबंधों को प्रगाढ़ बनाने पर चर्चा की। अब बात करेंगे अगर तो सिंगापुर की बात करेंगे। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने सिंगापुर के प्रधानमंत्री महामहिम श्री ली सिएन लुंग से भेंट की। प्रधानमंत्री जी ने पिछले वर्ष रोम में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री ली के साथ हुई अपनी भेंट का स्मरण भी किया। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि फ्रांस।
तो बता दें कि फ्रांस गणराज्य के राष्ट्रपति महामहिम श्री इमैनुएल मैक्रॉन से दोपहर के भोजन के अवसर पर मुलाकात की। दोनों राजनेताओं ने रक्षा और सैन्य परमाणु, व्यापार और निवेश जैसे विभिन्न क्षेत्रों में चल रहे सहयोग की समीक्षा की। दोनों नेताओं ने आर्थिक संबंधों के नए क्षेत्रों में सहयोग को प्रगाढ़ करने का भी स्वागत किया। इसी के साथ जर्मनी के संघीय गणराज्य के चांसलर के साथ भी मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच इस वर्ष यह तीसरी मुलाकात थी। पिछली दो मुलाकातें 2 मई 2022 को छठे भारत जर्मनी अंतर सरकारी परामर्श के लिए प्रधानमंत्री की बर्लिन यात्रा और उसके बाद चांसलर स्कोल्ज के आमंत्रण पर जी सेवन शिखर सम्मेलन के भागीदार देश के रूप में हमारे पीएम के जर्मनी में स्लॉस एल्मो की यात्रा के दौरान भेंटें हुई थी। इस वक्त जर्मनी के संघीय गणराज्य के चांसलर महामहिम श्री ओलाफ स्कोल्ज हैं। इसी दौरान प्रधानमंत्री जी ने अपने समापन सत्र में संबोधन भी दिया। इस संबोधन में उन्होंने जी ट्वेंटी में शामिल सभी राजनेताओं, सभी राष्ट्राध्यक्षों को इस बात के लिए बधाई दी कि उन लोगों ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत को सौंपी। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का बाली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को लेके संबोधन सत्र भी आयोजित हुआ, जिसमें उन्होंने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन में भारत की भूमिका को बहुत ही अच्छे से डिटेल में सबके सामने रखा। प्रधानमंत्री जी ने बेंगलुरु प्रौद्योगिकी सम्मेलन को भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित किया। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने बाली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के अवसर पर मैंग्रोव वनों का दौरा किया। चूँकि भारत में भी मैंग्रोव वनों का बहुत ही बड़ा दायरा है और ये पर्यावरण के दृष्टिकोण से जलवायु परिवर्तन में अपनी बहुत ही अहम भूमिका निभाते हैं, एक बहुत ही बड़े कार्बन सिंक के रूप में माने जाते हैं। तो उसकी महत्ता को देखते हुए नरेंद्र मोदी ने इसका दौरा किया। भारत ने मिजोरम में पत्थर की खदान धंसने से हुई लोगों की मौत पर शोक व्यक्त किया। अब बात करेंगे सूचना और प्रसारण मंत्रालय से। तो जैसा कि हम लोगों ने कल बात किया था, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव इफ्टी टैंगो के साथ अपने रंग बिखेरने के लिए पूर्ण रूप से तैयार है। आईएफएफसी प्राधिकरण से न्यूज़ है कि आईएफएफसीए ने भारतीय रिजर्व बैंक के साथ समझौता ज्ञापन का निष्पादन किया। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।